Hey hi what's up guys, मैं हूं संदीप और आप सभी का स्वागत है TechAahar के इस अनदर वीडियो में। और आज का वीडियो है काफ़ी खास क्योंकि आज मैं जा रिव्यू करने इस माइक्रोफोन की जिसे मैं परचेज़ किया था लगभग 3 दिन पहले। ये है मेरे इस SJCAM mic के लिए। तो बेसिकली मैं सबसे पहले इसकी साउंड की क्वालिटी और साउंड टेस्टिंग करके आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसे ऑन करता हूँ। मैंने इसे ऑन कर दिया और इस समय इसकी जो सेटिंग है 1080x60 और ये है वाइड एंगल। तो ये सेटिंग मैंने अपने एक्शन कैमरे में कर रखी है और मैं इसे जा रहा हूँ फिट करने। माइक लग चुका है। और हे हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका दोस्त संदीप और आपका स्वागत है TechAahar के इस वीडियो में। और जैसा कि मैंने मॉर्निंग में आप सभी को कहा था कि मैं आपको इसके माइक की टेस्टिंग करके दिखाऊंगा, और इस समय मैं माइक की टेस्टिंग कर रहा हूँ SJCAM Legend 6 के माइक की, जिसे मैंने मंगाया था एक हफ्ते पहले और आप अभी वहाँ से देख रहे होंगे। तो मैं थोड़ा सा घूम के आपको यहाँ का व्यू दिखा देता हूँ। इस समय मैं हूँ कोलकाता में और कोलकाता में अभी मौसम काफ़ी सुहाना और काफ़ी गुलाबी मौसम हो गया यहाँ का। और इस समय जब मैं शूट कर रहा हूँ तो मेरे हाथ में है SJCAM का माइक और जो कैमरा मेरे पास है वो है SJCAM का Legend 6, जिससे मैं अभी इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ। और वीडियो की सेटिंग है 1080x60 frame rate और ये वाइड एंगल में सेट किया हुआ है। तो अभी मैं टहल भी रहा हूँ और घूम भी रहा हूँ और साथ ही साथ आप मुझे यहाँ पे भी देख सकते हैं। ये हो गया माइक के साथ। माइक को मैं यहाँ पे कहीं एडजस्ट करता हूँ और काफ़ी अच्छा सा बैकग्राउंड नॉइज़ आ रहा है, मतलब कुछ वर्क चल रहा है बैकग्राउंड में, तो आप अच्छे से अंदाज़ा लगा सकते हैं यदि इसे मैं हेलमेट के अंदर लगाऊंगा तो किस तरह का साउंड आएगा, मतलब साउंड नॉइज़ कैंसिलेशन होने वाला है या नहीं होने वाला है, इसका भी आपको एक अच्छा खासा आइडिया मिल जाएगा। तो अब मैं करता हूँ, इसके माइक को निकालता हूँ, बिना माइक के आपको साउंड भी सुना देता हूँ, जिससे आपका जितना भी सारा प्रॉब्लम या जितना भी सारा क्वेरी होगा वो सारा का सारा अभी निकल जाएगा। और मेरी आवाज़ वहाँ पे नहीं आ पा रही होगी, उसका रीज़न यही है कि मैं थोड़ा दूर हूँ और बोया का BYMM1 mic भी लगा हुआ है सामने। और वीडियो की क्वालिटी कैसी आ रही है, ऑडियो की क्वालिटी कैसी आ रही है, ये सब डिपेंड करता है। अभी का समय I guess 5:30 around हो रहा होगा और सनसेट ऑलरेडी हो चुका है। और यहाँ पे यदि आप देखोगे बैकग्राउंड में तो काफ़ी पिंकिश और काफ़ी रेडिश टाइप का आपको यहाँ पे क्लाउडी वेदर देखने को मिलेगा। और ऊपर में चंदा मामा दिख रहे हैं हमारे। तो अब मैं कैमरे को निकालता हूँ। उसे निकालने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल कर ले SUBSCRIBE, बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल का नोटिफिकेशन आएगा, उसको दबा दें, जिससे हमारे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी दोस्तों। तो अब माइक को निकालता हूँ, उसके बाद वापस से वीडियो को शुरू करता हूँ, क्योंकि रिकॉर्डिंग के दौरान यदि हम माइक को निकालते हैं ना तो कभी कभी ऐसा होता है कि साउंड आगे पीछे रिकॉर्ड होना शुरू हो जाता है। तो मैं अभी पॉज करता हूँ, फिर से आपको रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। तो ये तो वीडियो भी चल रही है साथ साथ, और लाइव मैं आपको ये भी दिखा रहा हूँ। मैं माइक को निकाल चुका हूँ और वापस से मैं अब इसे रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ, और इसको मैं अभी तक बंद नहीं किया हूँ, ये कंटिन्यू चल रहा है। तो एक अच्छा खासा आइडिया आपको भी मिल जाएगा कि किस तरह से रिकॉर्डिंग होती है और किस तरह से रिकॉर्ड को और चीज़ों को शूट करते। तो वापस से मैंने कैमरे को ऑन कर दिया, रिकॉर्डिंग चल रही है 1080 by 60 frame rate. Again wide angle lens मैंने सेलेक्ट किया हुआ है इसमें, और जायरो सेंसर ऑन है, जायरो स्टेबलाइज़र भी ऑन है। और हो सकता है मेरी वीडियो थोड़ी थोड़ी फ्लक्चुएट करे, लेकिन इसकी वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आती है। अभी सनसेट ऑलरेडी हो चुका है और बोल सकते हैं जो लाइट है, लाइट थोड़ा सा कम है। तो लाइट कम होने के साथ साथ मेरी आवाज़ भी कम आ रही हुई, क्योंकि मैं इस समय जो स्टॉक माइक है उससे बात कर रहा हूँ और कैमरे को टर्न अराउंड करता हूँ, देख लूँ मैं भी कि वाकई में कुछ हो भी रहा है या लाइट बिल्कुल भी नहीं है। तो इस समय मैं बिल्कुल कैमरे के सामने, यानी कि एक्शन कैमरे के सामने अपने मुंह को रखा हूँ और आपसे बात कर रहा हूँ, यानी कि मेरी आवाज़ मैक्सिमम अभी आप तक पहुँच रही होगी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। यदि वीडियो अच्छा लगा तो चैनल कर ले SUBSCRIBE, बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल का नोटिफिकेशन आएगा, उसको दबा देना, जिससे हमारे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएगी। अभी के लिए बस इतना ही, हम आपसे लेते हैं विदा, आपको करते अलविदा। जय हिंद, जय भारत।